जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका सेल्फ study क्लासेस ऐप में और दोस्तों self study classes YouTube channel में। ठीक है, अगर आपने अभी तक सेल्फ study क्लासेस का ऐप डाउनलोड नहीं किया दोस्तों तो आप प्ले स्टोर में सर्च कर लें सेल्फ study क्लासेस। यहां पर हिंदी साहित्य का बहुत अच्छा और दोस्तों ट्रिकी कोर्स, विस्तृत अध्ययन वाला कोर्स है ना, लॉन्च किया गया। इस कोर्स में आप एडमिशन लेकर के आपकी तैयारी हिंदी साहित्य की बहुत अच्छी कर सकते हैं। ठीक है, तो जरूर ऐप को डाउनलोड करें। आज का जो आपका पहला डाउट है दोस्तों वो ये है, स्वच्छंदतावाद शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था। अब देखते हैं दोस्तों, इस प्रश्न में बहुत सारे लोग गलत करके आएंगे, क्योंकि क्योंकि उनको पता है कि स्वच्छंदतावाद के प्रवर्तक तो कौन माने जाते हैं, श्रीधर पाठक। तो श्रीधर पाठक ने ही स्वच्छंदतावाद का सबसे पहले प्रयोग किया होगा, ये ऐसा मानना हो जाता है। लेकिन नहीं, डाउट्स क्या है, श्रीधर पाठक स्वच्छंदतावाद के प्रवर्तक हैं, लेकिन स्वच्छंदतावाद शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया था मुकुटधर पांडे ने। अपन पढ़ते ना कि छायावाद शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था, मुकुटधर पांडे ने। ऐसे ही स्वच्छंदतावाद शब्द का सबसे पहले प्रयोग भी मुकुटधर पांडे ने ही किया था। और दोस्तों स्वच्छंदतावाद के प्रवर्तक माने जाते श्रीधर पाठक। इनको आपको याद रख लेना है दोस्तों। ठीक है, इन्हें आपको पता है प्रकृति का उपासक कवि भी कहा जाता है। किसे? श्रीधर पाठक को। एक क्वेश्चन आता है, प्रकृति का सुकुमार कवि किसे कहा जाता है, प्रकृति का चितेरा कवि कैसे कहा जाता है? लोग लगा देते आंखें बंद करके पंत, लेकिन एक क्वेश्चन आता है कि प्रकृति का उपासक कवि किसे कहा जाता है, तब दोस्तों फिर भी लगा देते पंत। अब नहीं लगाना। प्रकृति का उपासक कवि श्रीधर पाठक, स्वच्छंदतावाद का प्रवर्तक श्रीधर पाठक है ना। स्वच्छंदतावाद शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया? मुकुटधर पांडे ने। इन क्वेश्चनों को आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है। डाउट्स नंबर दो, फूलों का गुच्छा के रचनाकार कौन है? यहां दोस्तों कैसेट फंस जाती है, फूलों का गुच्छा और फूलों का कुर्ता। एक क्वेश्चन पूछा जाता है, फूलों का कुर्ता ये किसकी रचना है? तो फूलों का गुच्छा रचना किसकी है? भारतेंदु हरिश्चंद्र की। लेकिन यहीं पर आपसे फूलों का कुर्ता पूछ लिया जाता तब भी आप कंफ्यूज हो जाते। फूलों का कुर्ता यशपाल, और जो फूलों का कुर्ता पहनेगा उसका यश बहुत होगा, बहुत है ना, यश होगा तो यशपाल। फूलों का कुर्ता यशपाल, फूलों का गुच्छा भारतेंदु हरिश्चंद्र। इनको अपन को याद रख लेना है। अब दोस्तों ये डाउट्स नंबर अपन तीन, हिंदी का प्रथम कवि कौन है? अब यहां भी कई लोग कंफ्यूज हो जाते। अगर आपसे पूछा जाए कि हिंदी का प्रथम कवि कौन है और प्रथम की जगह कवि पूछ लिया जाता है कि हिंदी का प्रथम महाकवि कौन है, तो क्या होता है? कंफ्यूजन। बोले हिंदी का प्रथम कवि कौन है तो उत्तर लगाते सरहपा, है ना। लेकिन अगर पूछ लिया जाए कि हिंदी का प्रथम महाकवि कौन है तो आपको उत्तर लगाना है चंदबरदाई। ठीक है, चंदबरदाई आपका सही उत्तर होगा। हिंदी का प्रथम महाकवि पूछा तो चंदबरदाई, हिंदी का प्रथम कवि पूछा तो सरहपा। ठीक है, और हिंदी का प्रथम कवि स्वयंभू को माना किसने? राम कुमार वर्मा ने, ये भी आपको याद रख लेना। ठीक है, और राहुल सांकृत्यायन ने किसे माना? सरहपा को। ठीक है, अगला डाउट्स, अगला है युगधार के रचनाकार कौन है? युगधार, अब यहां से दो रचनाएं आती हैं दोस्तों, एक तो पूछी जाती है युगधार और दूसरी पूछी जाती है युगधारा। अब इनको आपको दोस्तों क्या करना है, अच्छे से पढ़ लेना है। युगधारा बोले युग की धारा में नांग बह गया। कौन बह गया? युग की धारा में, युग की धारा में नांग बह गया। तो याद रख लेना, तो युग की अगर धारा आ की मात्रा लगी हो, धारा की बात हो तो उत्तर हो जाएगा नागार्जुन, और धार की बात हो तो सोहनलाल द्विवेदी। युगधार, युगधार के लेखक कौन है? सोहनलाल द्विवेदी। युगधारा के लेखक कौन है? नागार्जुन। ठीक है, तो दोनों चीजें क्लियर। युगधार पूछा जाएगा तो आप क्या लगाओगे? सोहनलाल द्विवेदी। युगधारा पूछा जाएगा तो आप क्या लगाओगे? नागार्जुन। इनका वास्तविक नाम क्या था पता है? वैद्यनाथ। किसका? नागार्जुन का। और वैद्यनाथ द्विवेदी आपको पता है किसका नाम था? उपनाम हजारी प्रसाद द्विवेदी का उपनाम भी वैद्यनाथ द्विवेदी था, है ना, ये भी याद रख लेना। नागार्जुन यात्री नाम से लिखते थे दोस्तों मैथिली में, ये भी याद रखेंगे। तो आपने क्या याद किया? युगधारा नागार्जुन, युगधार सोहनलाल द्विवेदी। क्लियर। अगला डाउट्स, अगला डाउट से समय देवता के रचनाकार कौन है? तो आप सीधे सीधे क्वेश्चन लगाना, बताइए, अगर आपको बनता है तो उत्तर जरूर बताएं। समय देवता के रचनाकार कौन है? तब दोस्तों आपका राइट आंसर होता है कि समय देवता के संरचनाकार कौन है? नरेश मेहता। लेकिन एक क्वेश्चन यही और पूछा जाता है, साहित्य देवता। एक पूछा जाता है साहित्य देवता, साहित्य देवता के रचनाकार कौन है? अब दोस्तों ये साहित्य देवता ये क्या है? निबंध है। और ये निबंध किसका है? मैंने आपको कई बार बताया कि साहित्य देवता को माखन खवाना है, और समय देवता है इसलिए लोग नरेश बन जाते हैं। बोले वो नरेश बन गया, बोले समय देवता है, है ना। तो समय देवता ये लंबी कविता है दोस्तों किसकी? नरेश मेहता की। और साहित्य देवता के रचनाकार कौन है? माखनलाल चतुर्वेदी। कंफ्यूजन है, कंफ्यूजन, कंफ्यूज नहीं होना। समय देवता नरेश मेहता, और साहित्य देवता माखनलाल चतुर्वेदी। इन प्रश्नों को बहुत अच्छे तरीके से ढंग से पढ़ना है दोस्तों, हमेशा पूछे जाती है सेशन दोस्तों अपना हमेशा चलेगा डाउट्स वाला, जहां जो प्रश्नों में डाउट्स होंगे वो हम निरंतर वीडियो के माध्यम से आपके क्लियर करेंगे। आपको बस अपने वीडियो को शेयर करना है, अपने मित्रों तक पहुंचाना है और सेल्फ study क्लासेस ऐप जरूर डाउनलोड कर लेना। वहां पर आपको हिंदी साहित्य का कोर्स लॉन्च किया गया, उस कोर्स को आप दोस्तों ले सकते हैं, परचेस कर सकते हैं, उस कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं, अपनी तैयारी बहुत अच्छी कर सकते हैं। ठीक है, तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और दोस्तों सब्सक्राइब कर लेना है चैनल को, बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचे। ठीक है, तो आज के इस वीडियो के लिए बस इतना ही। जय हिंद।